Hello everyone, welcome to Learnerby Extra, I am Shivani Chauhan, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class 9, Maths की Booker Chapter 6, Lines and Angles, Exercise 6.2 के Question 1 and 2 तो देखते हैं, Question 1, Find the values of X and Y, X and Y की values को हम लोगों को find करना है and then show that A, B is parallel to Z, तो हम लोगों को क्या करना है, X और Y की क्या है values find करनी है और फिर हमें ये भी show करना है कि A और B जो हैं, वो आपस में क्या है, parallel है अब हमें एक चीज तो पता है कि एक linear pair की property होती है linear pair की property हम लोगों को क्या कहती है, कि देखो, इस तरीके से ऐसे ये वाली जो line जा रही है ये वाली line जा रही है, इस पे और इसको ये वाली line से करके काट रही है अब इस line पे ये वाले जो ये दोनों angle बनेंगे न, इन दोनों angles का sum क्या होगा? 180 degree होगा, ये चीज हम लोगों को पता है कि ये भी linear pair की property यहाँ पर लग रही है तो हम लोग क्या करेंगे, A, B जो है, A, B और ये वाली जो line जा रही है इस पे चलो आप ऐसे करके रिख लो इस तरीके से कि we know that we know that a linear pair is equal to क्या है? we know that a linear pair is equal to 180 degree linear pair is equal to क्या होता है? 180 degree के होता है तो ये X plus 50, ये वाला जो X plus 50 है X plus 50 क्या हो जाएगा? 180 degree हो जाएगा बैंने आप पर बताया था न, ये ऐसे करके ये वाली line जा रही है और इस line को ऐसे काट रही है और ये दोनों का sum क्या हो जाएगा? 180 हो जाएगा यानि कि ये वाला जो X था न, इसकी value क्या आगई? 130 आगई अब देखो, अब ये देखो ये क्या है? we know that vertically opposite angles are equal अब ये यहाँ पर देखो, ये ऐसे करके X बन रहा है तो अगर ये वाला 130 है, तो ये वाला भी क्या होगा? ये वाला भी तो 130 हो जाएगा तो इसका मतलब Y is equal to 130 और क्या property लगी है इसमें? vertically opposite angle vertically opposite angle लगी है, तो ये हो गया अब हम लोगों को हमें क्या करना था? X और Y की value निकाल नहीं थी? X हमारे पास हम लोगों को ने निकाल दिया कि 130 है और Y हम लोगों को ने क्या निकाल ला, हाँ 130 और Y भी कैसे आ गया? 130 आ गया कि ये वही vertically opposite angle था अब हमें ये प्रूफ करना है कि AB, ये जो AB line है और ये जो CD line है, ये आपस में क्या है? parallel है तो आप लोग ऐसे दिखोगे इसके बाद in two parallel lines in two parallel lines अगर lines parallel होती है alternate interior angles जो होते हैं वो equal होते हैं in two parallel lines alternate ऐसे करके लिखो alternate interior angles alternate interior alternate interior angles in two parallel lines alternate interior angles are equal parallel lines जो होती हैं उसमें alternate interior angle equal होते हैं है ना तो alternate interior angle कौन से होते हैं? देखो ऐसे करके Z बन रहा होता है यहाँ पे मैं आप लोग को दूसरा dark सा color ले रहती हूँ ठीक है? अब देखो यह ऐसे करके यह वाल यह ऐसे जा रहा है ऐसे करके और ऐसे करके Z बनता है और Z में जो यह वाला angle होता है ना यह वाला और यह वाला आपस में क्या होते हैं? equal होते हैं अगर यह वाला angle और यह वाला angle अगर ऐसे करके Z बन रहा है ना और यह वाला angle और यह वाला angle equal है, इसका मतलब है कि यह दोनों lines जो है, वो parallel है, क्योंकि alternate interior angle हमेशा parallel lines के बीच में ही बनता है, ठीक है, alternate interior angle हमेशा parallel lines के बीच में बनता है, क्योंकि alternate interior angle है, क्योंकि यह आपस में equal है, इसका मतलब क्या हो गया, यह दोनों की दोनों lines जो है, वो parallel है तो इन two parallel lines alternate interior angles are equal in this x is equal to y है in this x is equal to y is equal to 130 है this proves that यह हम लोग को क्या proof कर रहा है कि जो तोनों lines है वो parallel है this proves that alternate interior angles are equal this proves that angles are equal angles are equal so lines are parallel equal so lines जो हो जाएंगी वो हमारी क्या हो जाएंगी lines हमारी parallel हो जाएंगी so lines are parallel ठीक है क्योंकि alternate interior angle और यह अपस में equal और alternate interior angle बन रहे होता है तो line क्या होती है आपस में parallel हो जाती है तो यह हम लोग का solution होगे हम लें x की value निकाल दी linear pair से y की value निकाल दी vertically opposite angle से और इंदरो line को equal proof कर दिया alternate interior angles की help से ठीक हो गया अब question number two देख लेते हैं तो question number two जो है इसमें हम लोग को बोला गया है बता दिया हमें कि अगर a और b क्या है parallel है a b और c d parallel है यानि कि यह है a b और यह है c d हमें बता दिया कि a b parallel to c d एसे पहले question में प्रूफ कर रहे थे हैं बड़ी आप पे बता दिया कि a b c d के parallel है और c d जो है यह वाली जो है वह e f के parallel है यानि कि a b करनी है find करनी है तो देखो कैसे हम लोग इसमें करेंगे अब हमें क्योंकि पता है कि यह वाली जो लाइन से ना वो क्या है हमारी पैलल है तो सबसे पहले तो देखो हम लोगों को सिंपल सी एकी चीज़ समझ में आती है कि linear लगाए या फिर ट्रांसवर्सल लाइन क्या लगाए तो देखो यह वाली जो लाइन होती है ना जो linear जो पहले लाइन को काचते वे जाती इसको लोग क्या बोलते है इसको लोग ट्रांसवर्सल बोलते है अब एक प्रॉपर्टी होती है कि एंगल्स on the same side of transversal adds to 180 मतलब क्या है कि यह देखो एंगल का सम क्या होगा 180 होगा यानि की x plus y जो होगे न x plus y हमारे पास क्या होगे 180 डिगरी होगे कैसे एंगल्स ऐसे कर कि आप लोग लिखोगे angles on same side of transversal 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 line angles on same side of transversal line sums up to 180 degree तो angles on same side of transversal जो angles होते हैं transversal की same side पे उनका जो addition होता है वो हमारा 180 डिगरी हो जाता है angles on same side of transversal add up to 180 डिगरी यानि की यह जो transversal line थी इसके जो एक तरफ के angle आते हैं इन दोनों कासम क्या आता है इन दोनों कासम 180 आता है तो यह हम लोग अगर इसको first मान ले कि यह मारा first हो गया also हम लोग को एक चीज और पता है यह देखो यह जो है यह वाला यह वाला जो o बन रहा है क्योंकि यह हमारी transversal जा रही है और यह दो parallel lines है तो जो यह o है यह वाला और यह वाला यह दोनों आपस में क्या होंगे equal होंगे o और z क्या होंगे equal होंगे क्योंकि देखो जैसे कि इस तरीके से parallel line जा रही होती है और उसको transversal cut कर रही होती है तो यह वाला angle और यह वाला angle क्या होता है corresponding angle होते हैं तो जो o है और z है वो क्या है o और z हमारे corresponding angle o और z corresponding angle बन रहे हैं है ना तो आप ऐसे लिख दो o is equals to z corresponding angle ठ तृआगी वैसी मैंने class बना रख रहे है corresponding angle क्या होते है और इस तरीके का corresponding angle थे हैं गुपर जा रही है यह यह वाला angle क्या होगा 1 को फेल जो है वो corresponding angle है और इसी तरीके से यह देखो ज़रा एक चीज और है यह वाली जो line जा रही है यह यह वाली line है और यह इस line के ऊपर यह दोनों जो angle बन रहे हैं यह क्या बन रहे हैं इसका मतलब क्या है कि y plus o क्या है 180 degree है है ना linear pair लिनियर पेर तो हर जगर बुषता है और इसी तरीके से अगर हम लोग को देखें यह linear pair है यह वाला और यह वाला linear pair हमारा बन रहा है और आप अगर देखो कि o is equal to क्या है z है है ना o z के बराबर है तो इस o की चेके मैं z रख दूँ तो y plus z क्या हो जाएगा 180 हो जाए इतना आगया अब थोड़ी सी काम की बात आई है क्यों क्यों कि हम लोग को क्या दे रखा है y और z का ratio दे रखा है 3 ratio 7 तो y ratio z क्या है y ratio z 3 ratio 7 है तो अब हम इसको क्या लगे लेंगे अब हम इसको ऐसे करके लेंगे 3a,7a ऐसे करके लेंगे y के जगए आप लोग क्या रख सकते हो y के जगए आप लोग रख दो 3a और z के जगए क्या रख दो 7a रख दो ratio वालों को तो हम लोग ऐसी ले ले लेते हैं is equals to 180 अब आपकी value आ जाएगा 10a is equals to 180 degree और a की value क्या हो जाए कि क्योंकि 10 multiply में था तो equal to स डुपसी दरफ जा करके divide बातों तो ए क्या आचाएगा रहिए हमारे पास आजाएगा 8158 की value क्या आजएगी 18 degree और Z क्या है? Z है हमारे पास 7A तो यह क्या हो जाएगा? 7 into 18 यानिकी 7 into 18 क्या हो जाएगा? 126 हो जाएगा तो हम पस Y की value आ गई 54, Z की value आ गई 126 अब हम लोगों को X की value निकालनी है X की value कैसे निकालोगे? तो देखो X plus Y क्या है? X plus Y 180 degree है क्यों? क्योंकि linear यह जो line है इस transversal के इस तरफ के जो दोनों एंगल होता है इनका sum 180 होता है Y की value आ गई तो X की भी आ जाएगी क्योंकि X plus Y क्या है? 180 है अब Y के जगा आप 54 रखोगे? परिशान मतो अभी दुबारा से समझाओंगी टफ है थोड़ा सा ना? बहुत साज जीज़े लग रही है X is equals to 180 minus 54 180 में से 54 जाएगा तो हमाँ पस बचेगा 126 तो X की value क्या आगे बच्चो? 126 तो अब हमारा question हो गया है पूरा अब क्या क्या हुआ है इस question में यह मैं आप लोग को बदा देती हूँ फिर से तो देको question number 2 जो था ना? इसमें हम लोग को बोल रखा था कि क्या बोल रखा था? यह जो lines है ना? यह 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 आपस में पहला लगा है और यह जो है यह एक transversal जा रही है transversal जो जाती है ना? उसमें यह वाला एंगल और यह वाला एंगल यह दोनों जो एंगल होते है ना? इनका sum जो है वो होता है 180 degree बदर transversal के एक side के जो दोनों एंगल होते हैं उनका sum हमारा 180 होता है तो इन दोनों का sum 180 है यह और यह क्या है? corresponding angle है क्योंकि यह parallel lines है यह पर z क्या है 180 अब हम यहां पर दे रखा था कि y और z का ratio क्या है? 3 ratio 7 तो हमने क्या किया यहां यहां पर y की जगह 3a रख दिया z की जगह 7a रख दिया तो a की value आ गई 180 180 a की value आ गई फिर हम लोगों ने क्या किया था यहां पर देखो a की value हमारी sorry 180 के रही हूं, a की value हमारी क्या आ गई थी? यहां पर इस तरीके से ratio बगरे ले लिए थे, a की value हमारी आ गई थी 18 अब y is the cost of 3a था तो a की जगह हम लोगों 18 रखा तो y की value हमारी आ गई 54 इसी तरीके से z क्या था 7a था, क्योंकि 3 ratio 7 था न, y ratio z तो हम लोग ratio हटा के 3a और 7a इनको पान लिया था, ठीक है, तो इनकी values हम लोगों ने निकाल ली, फिर z की value 126 आ गई, फिर हम यह पता था कि x plus y 180 है, इसमें हम लोगों ने y की value रखी और x की value 126 आ गई, तो हमारे first और second question इस exercise के complete हो गए है, thank you